Hello everyone and welcome back to my channel So friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब भी अच्छे होंगे So friends, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे amazing kitchen tips share करने जारी हूँ जिसमें आपको बिल्कुल भी एक रुपया खर्च करना नहीं पड़ेगा और एक भी tip बिल्कुल बेकार नहीं जाएगी तो चलिए फिर बिना किसी देरी की आज की इस amazing वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस तरीके के प्लास्टिक के कंटेनर तो हमारे घर में आते ही रहते हैं तो इसको यूज करने का एक बहुत ही बेस्ट तरीका है कि आप इसमें अपने चमज, फोक यो कुछ भी समान आप इसमें रख सकते हैं आप चाहिए तो इसको डेकुरेट करके भी यूज कर सकते हैं या तो आप एस इस भी इसको यूज कर सकते हैं हमारी घर में जब भी घी का डबबा हम लेकर आते हैं तो मैंने यहां पर अभी इसमें सारे अपने बरतन रख दिये हैं आप चाहे तो इसको डेकुरेट कर सकते हैं लेकिन मैंने अभी इसको इसी तरीके से यूज किया है क्योंकि जब यह गंदा हो जाएगा तो मैंने इसको वाश करना है हमारे घर में इस तरीके के मुबाइल बॉक्स पड़े रहते हैं जिसको हम कई तरीके से यूज कर सकते हैं तो मेरे पास ये एक मुबाइल बॉक्स पड़ावा है जिसको मैं अपने किचन के लिए यूज करने वाली हूँ आप इस मुबाइल बॉक्स में अपने स्पाइस के कंटेनर रख सकते हैं तो मैंने यहां पर चाय पत्ती रख दी है एक रोस पैटल की और एक और गैनिक चाय पत्ती जो मैं पीती हूँ इसको यहां पर रख दिया है इसी तरीके से मैंने यहां पर एक में इलैची रख दी है एक में नमग रख दिया है इस तरीके के डब्बे यह भी हमारे घर में आ घाते हैं तो इसको हम डिस्कारट कर देते हैं लेकिन इसका भी हम कई तरीके से यूज़ कर सकते हैं अपने मल्डि परपस चीजों के लिए तो मैंने यहां पर अभी इसमें सुखी लाल मिर्च डाली है आप इस डबे को फेकने के बज़े इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं यहां पर देखें मेरे पास एक शहएद का डबबा पड़ा हुआ है तो इसको भी मैं अपने किचन क्ले ही यूज़ करने वाली हूँ इसको भी आप मल्टे पर चीजों के लिए यूज़ कर सकते हैं तो मैंने अभी यहां पर इसमें कुछ नीमू डाल दिया है मेरे पास अभी इतने ही नीमू पड़े हुए है तो मैंने इसको इसमें डाल दिया है तो इसको अब हम फ्रिज में रख देंगे तो यहां पर देखें मेरे पास एक और इस तरीके का डबबा पड़ा हुआ है जिसमें चिया सीट साय थे तो यह खतम हो चुके हैं तो इसका भी मैं अपने स्पाइस के लिए यूज करूंगी और इसमें मैं यहां पर एजवाइन डालने वाली हूँ तो आप छोटे-छोटे जैसे मसाले होते हैं जीरा, एजवाइन, मेथी आप इसमें डाल सकते है या तो आप इसको मल्टिपर पर चीजों के लिए भी तो यहां पर मेरे पास है एक चॉकलेट का डबा इसमें चॉकलेट आई थी तो इसका भी मैं यहां पर यूज करने वाली हूँ अपने किचन के लिए तो आप इसको भी अपने घर के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं कही सारी चीजों के लिए तो इस टब्बे में मैं यहां पर अभी तेश पत्ता डाल रही हूँ आप इसी तरीके से इसमें सुखे मसाले रख सकते हैं या तो आप इसको अपने घर के लिए एक मल्टी पैपर चीजों के लिए भी यूज कर सकते हैं दोस्तो हम अपने किचन को और्गनाइज करने के लिए महंगे महंगे और्गनाइजर खरीद के लेकर आते हैं लेकिन अगर हमारे पास इस तरीके से मेटेरियल पड़ा हुआ है तो इसका भी एक बहतर यूज किया जा सकता है और इस से हमारा बिल्कुल जीरो कॉस्ट एक प सदूर मेहीं और्गनाइज हो जाती है अhernमाल कि यहां पर देखिट मेरे पास एक मुबाइल बॉक्स पड़ावा था तो इस में अपने सारे स्पाइस के बाक्स इस में रग दे रही हूं। इससे क्या होगा दोस्तों आपके सारे spices एक ही बॉक्स में आ जाएंगे और यह देखने में भी अच्छा लगेगा तो फ्रेंट्स यहां पर देखें मेरे पास यह पूरानी चूड़ी पड़ी है मेर्टल की है और इसका भी मैं अपने किचन को अर्गनाइज करने के लिए ही यूज करने वाली हूँ तो इस और चूड़ी है इसमें मैं यहां पर हैंक करने वाली हूँ अपने किचन के हैंड टावल का इस हैंड टावल को आपने इस तरीके से प्लेट्स बना देनी है और इसके बाद आपने चूड़ी के अंदर इस तरीके से इसको डाल देना है और इसके बाद आप इस हैंड टावल को इस चूड़ी को आप अपने किचन में कहीं पे भी हैंक कर दीजिए महंगे महंगे और्ग तो यहां पर देखें दोस्तों मेरे पास एक छोटा सा बॉक्स और पड़ावा है और इस बॉक्स का यूज हम करने वाले हैं अपने सारे एरबर्ट्स को रखने के लिए तो यहां पर देखें मैंने इसमें सारे अपने एरबर्ट्स रख दिये हैं और इसी तरीके से आप भी क यहां पर देखें एक और इस तरीके का डबब पड़ा हुआ है इस तरीके के बॉक्स तो आपके घर में आते ही होगे तो इसका भी यूज हम मल्टि पर पर चीज़ों के लिए कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर अपी इस टेशिनरी के आइटम इसमें रख रही हूं तो बच्चों को जाते हैं तो इन समानों को रखने के लिए आप इस तरीके का उसके ज्युए आ से हुआ अगर आगए अपके घर में इस तरीके और भी बॉक्स स्कते हैं इनको डिसकारण करने के बजे आप अपने कई सरे ओर्कॉनाइजर इन से बना सकते हैं और महें आगे और्गनाइजर को खरीदने के बचे हम इस नहींगे के वेस्ट चीजों का भी यूज़ कर सकते हैं अपने घर के लिए जिससे हमारा जो घर है बहुत ही अच्छे से और्गनाइज हो जाता है अगर पसंद आई है तो इसे लाइक शेर जरूर कर दीजेगा और चैनल पर अगर आप मेरे पहली बार आए हैं तो प्लीस आप चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेजेगा चलिए फिर दोस्तों अपने मिलती हूं आप से कल एक इसी तरह की यूसफुल वीडियो के साथ तो तब तक लिपने अध्यान रखिए खुश रहिए